नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल AsclepiusAyurveda में। दोस्तों, आज के सेशन में हम चर्चा करेंगे AWPL company के diabodoc ras के बारे में। आज हम बताएंगे diabodoc ras क्या है, इसमें कौन-कौन से कंपोजिशन है, डायबो रस को इस्तेमाल करने से होने वाले फ़ायदे, इसे इस्तेमाल करते समय कौन-कौन सी सावधानियां और परहेज बरतनी है इत्यादि, इन सारी बातों के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं diabodoc ras क्या है। diabodoc ras AWPL Asclepius Wellness private limited company के द्वारा बनाया गया एक हर्बल प्रोडक्ट है जो हमारे शरीर में शुगर लेवल को ठीक रखने में इस्तेमाल होता है। इस प्रोडक्ट को चिकित्सक के परामर्श के अनुसार हम लोग शुगर के मरीजों को दे सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं इंग्रेडिएंट्स की। इसमें करेले का रस, जामुन का रस, ग्वारपाठा का रस, गुरमार का रस और त्रिफला रस इत्यादि मिलाकर बनाया गया है। अब बात आती है करेला रस क्या होता है। करेला स्वाद में कड़वा होता है, अधिकांशतः बच्चे एवं कुछ लोग इसे पसंद नहीं करते हैं, पर करेला का जूस हमारे शरीर में ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है तथा मोटापा, वजन कम करने में कारगर औषधि के रूप में इस्तेमाल होता है। शुगर के मरीजों के लिए तो ये एक रामबाण औषधि है। जामुन रस मधुमेह रोगियों के लिए जामुन का फल बहुत ही अच्छा और सस्ता उपचार माना जाता है। इसके बीजों में मौजूद जम्बोलिन नामक पदार्थ हमारे शरीर द्वारा ग्रहण किए गए स्टार्च को शुगर में बदलने की प्रक्रिया को कम कर देता है, जिससे रक्त में शुगर का लेवल सामान्य रहता है। जामुन खाने में भी बहुत अच्छा स्वादिष्ट फल माना गया है। इसके बाद बात करते हैं ग्वारपाठा रस। ग्वारपाठा जिसे एलोवेरा, घृत कुमारी के नामों से भी जाना जाता है, ये एक पौधा है। एलोवेरा का इस्तेमाल से ग्लूकोज का स्तर नियंत्रित रहता है। एलोवेरा बहुत समय से ही डायबिटीज़ के लिए उपयोगी माना जाने वाला एक पौधा है। गुड़मार रस। गुड़मार की मदद से मीठा खाने की आदत में कमी आती है। ये रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने के अलावा रक्त में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को भी नियंत्रित करता है, जिससे हृदय इत्यादि रोग से भी बचा जा सकता है। त्रिफला रस। त्रिफला तीन फलों के मिश्रण से बनाया हुआ एक बहुत ही बेहतरीन औषधि है, जो प्राचीन काल से ही इस्तेमाल होते हुए आ रहा है। ये कई अन्य रोगों के उपचार के रूप में भी इस्तेमाल होते आ रहा है। ये शरीर में इंसुलिन की मात्रा को मात्रा को बढ़ा देता है, जिससे रक्त में शुगर की मात्रा कम होने लगती है। आइए अब बात करते हैं हम इस्तेमाल का तरीका और सावधानी है। मीठे पेय पदार्थ या तले भुने पदार्थ को इस्तेमाल नहीं करना है जब इसकी मेडिसिन यूज करनी है। मेडिसिन नहीं कर सकते हैं, ये एक तरह का सप्लीमेंट है। एवं दिन भर चार से छः लीटर पानी ज़रूर पीना है। पच्चीस से तीस एम एल दिन में दो बार खाना खाने से पहले इसे इस्तेमाल करना है। खाना खाने के एक घंटा पहले हम इसको पी सकते हैं। इसके बाद diabodoc ras को यूज करते समय डायरेक्ट सूर्य के प्रकाश से बचा कर रखना है। इसका जो भी पैक है उसको एक महीने में इस्तेमाल कर लेना है। ठंडे और सूखे स्थान पर रखना है। लेने से पहले चिकित्सक और एक्सपर्ट का परामर्श जरूर ले लें। दोस्तों, हम अपने सारे वीडियो में बताते आ रहे हैं, कोई भी मेडिसिन हो या फूड सप्लीमेंट हो या हर्बल प्रोडक्ट हो, बिना चिकित्सक के और बिना एक्सपर्ट की सलाह के नहीं लेना चाहिए। तो कोई भी प्रोडक्ट लेते समय आप एक्सपर्ट की सलाह ज़रूर ले लें। तो दोस्तों, हमने बात किया इस सेशन में diabodoc ras क्या है, इसमें कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स मिलाए गए हैं, इसके बाद इसको इस्तेमाल करने से क्या-क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं और क्या सावधानियां हैं और इसे हम किन लोगों के लिए प्रेफर कर सकते हैं, ये सारी बातें हम इस सेशन के माध्यम से आपको बताएं। इसके अलावा हम इसमें डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ भी डाल, पीडीएफ का भी लिंक डाले हुए हैं, आप उसको डिस्क्रिप्शन में जाकर उस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो आई होप दोस्तों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। और हाँ दोस्तों, यदि आप में जो लोग नए हैं उसे वो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।